Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस टाइप से हम लोग एक Travel Agency के लिए या जो Tours and Travels related businesses होते हैं इनके लिए किस टाइप से हम लोग Digital Marketing Strategy जो है वो डिवाइस कर सकते हैं। गाइस, इस वीडियो के अंदर जितने भी पॉइंट्स, जितने भी Strategies मैं आपको बताने वाला हूं वो सारी Strategies, सारे पॉइंट्स मेरे खुद के ट्राइड एंड टेस्टेड हैं। बहुत सारे Travel Agencies और Tours and Travels related businesses के साथ हमने काम किया, तो इन्हीं सारी Strategies को मिक्स एंड मैच करके हम लोगों ने यूज़ किया। जब कभी मैं Travel Agency के अराउंड Digital Marketing Strategy की बात करता हूँ, तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, या तीन चीज़ों के अराउंड ही पूरी की पूरी Digital Marketing Strategy Travel Agency की रिवॉल्व करती है। वो ये है कि पहला जो है हमारा वो है SEO। SEO बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है Travel Agencies के पॉइंट ऑफ व्यू से। सेकंड जो है वो पावर ऑफ कंटेंट और थर्ड जो है वो पेड एड्स। इन तीनों के ही कॉम्बिनेशंस को मैंने ज़्यादातर Strategies में यूज़ किया हुआ है, तो मैं अभी आपको बताऊंगा तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। तो जो सबसे पहला पॉइंट है वो आप देख रहे हो यहाँ पर SEO रिलेटेड ही है। तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना है कीवर्ड्स को and then you have to create pages according to that. कहने का मतलब ये कि कीवर्ड रिसर्च आपको इस तरीके से करनी है कि आपको जो पोटेंशियल कीवर्ड्स हैं उनको पिकअप करना है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप कीवर्ड्स जब रिसर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जैसे बहुत सारे लोग इस टाइप से सर्च कर रहे हैं मनाली टूर पैकेजेस, बहुत सारे लोग ऐसे सर्च कर रहे हैं, बहुत सारे लोग इस टाइप से सर्च कर रहे हैं मनाली टू लेट से शिमला या इस टाइप से, है ना, शिमला टूर पैकेजेस लोग इस टाइप से सर्च कर रहे हैं। बहुत सारे लोग इस टाइप से सर्च कर रहे हैं मनाली Travel Agency या Tours and Travels, ठीक है, Manali Tours and Travels Agency, इस टाइप से बहुत सारे लोग सर्च करें। तो जब आप अपनी कीवर्ड रिसर्च कर रहे होंगे उस वक्त आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा प्रॉपर तरीके से कि आपके हिसाब से कीवर्ड्स कौन से हैं। जब मैं ये बात कर रहा हूं कि आपके हिसाब से कीवर्ड्स कौन से हैं, इसका सीधा सा मतलब ये होता है कि ऐसा नहीं कि वो कीवर्ड्स पॉपुलर ही होने चाहिए, बल्कि वो कीवर्ड्स आपके जो पैकेजेस है ना उसके भी रिलेवेंट होने चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे भी सर्च करते हैं मनाली पैकेजेस, ठीक है, Manali holiday packages, 3 days Manali packages, तो बहुत सारी क्वेरीज हैं। तो आपको सबसे पहले तो यही समझना पड़ेगा कि जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की क्वेरीज हैं वो आपके बिजनेस के रिलेवेंट हैं या नहीं है। अब जब वो क्वेरीज आपके बिजनेस के रिलेवेंट होती हैं, जैसे आपने बहुत सारे कीवर्ड जो हैं उनको फिगर आउट कर लिया, और जो कीवर्ड्स को शॉर्टलिस्ट करने का जो बेसिक तरीका होता है कि उस कीवर्ड का जो सर्च वॉल्यूम है वो अच्छा होना चाहिए, अगर आपने वो देख लिया और आपको लगता है कि नहीं भाई ये कीवर्ड हमारे बिजनेस के रिलेवेंट है, अब आप क्या करेंगे, या तो आप उस कीवर्ड के अराउंड पेजेस क्रिएट कर देंगे, या फिर आप क्या करेंगे, बहुत सारे लोगों को मैंने देखा हुआ है या हम लोगों ने भी कई बार ट्राई किया हुआ है कि कई बार ऐसा होता है कि हम उस कीवर्ड के अराउंड एक छोटी सी Website ही क्रिएट कर देते हैं या वन पेज Website क्रिएट कर देते हैं। कहने का सीधा सा मतलब यह है कि उस कीवर्ड के अराउंड हम एक डोमेन लेते हैं, क्योंकि वो कीवर्ड काफी पॉपुलर होता है तो उसको बिल्कुल हम अलग कर देते हैं और उस Website के ऊपर हम अलग तरीके से काम करते हैं। बात समझ में आ रही? तो इस चीज को भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कीवर्ड्स को आइडेंटिफाई करना और उसके पेजेस जो है आपको क्रिएट करना है। जैसे मैंने सेकंड पॉइंट जो आपको बताया वो भी लिखा हुआ है यहाँ पर, you can also create micro websites for that. अगर मैं एग्जांपल के तौर पर ही बताऊं तो मैं यहाँ पर जैसे एक कीवर्ड टाइप करता हूं, यहाँ पर आप देखो Manali tour packages from Lucknow, तो ऊपर तो बहुत सारे एड्स आपको दिख रहे हैं जिनका हम लोग बाद में डिस्कशन करेंगे, बट यहीं से मैंने एक पेज ओपन किया हुआ था। अगर आप देखो तो यहाँ पर ये Website है और राइट साइड में अगर आप देखो यहाँ पर तो पैकेजेस बाय ड्यूरेशंस, कैटेगरीज आप केवल देखो। और अगर मैं यहाँ पर आ जाऊं तो आपको यहाँ पर बहुत कुछ देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। आपको दिख रहा है simple neat and clean website आपको दिख रही है। मैं अगर होम पेज पे क्लिक करूं तो आप देखो वापस हम यहीं पर आ गए, बट राइट साइड में आप देखो यहाँ पर packages by durations, honeymoon tour packages यहाँ पर, ठीक है, और मनाली स्पेसिफिक ही हैं सारे। तो ये आप समझो ना कि यहाँ पर मनाली स्पेसिफिक ही इतने सारे पेजेस क्यों बनाए गए, और ये Website केवल और केवल एक ही लोकेशन को फोकस कर रही है, that is Manali. तो इस टाइप की भी Strategies आप बना सकते हैं और इस टाइप की Strategies बनाकर आप लीड जनरेशन जो है उसको अपना स्ट्रांग कर सकते हैं, क्योंकि इस टाइप के बिजनेस में जो इंपॉर्टेंट चीज है वो लीड जनरेशन ही है, क्योंकि आपको यहाँ से लीड्स कैप्चर करनी है। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो पैकेज बाय ड्यूरेशन है और मैं इसको ओपन करता हूँ। जैसे मैं यहाँ से एक ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से मैं एक ओपन कर लेता हूँ। देखो जो लोग दिल्ली में होंगे है ना, Delhi to Manali honeymoon packages, इस टाइप की जो सर्चेस कर रहे होंगे उनको हम लोग इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर लैंड कराएंगे। सीधा सा कहने का मतलब है कि इस पर्टिकुलर पेज को उस कीवर्ड के अराउंड हम लोग ऑप्टिमाइज करने की कोशिश करेंगे। अब आप बोलोगे सर ये दिल्ली ही क्यों, बाकी क्यों नहीं? बाकी इसलिए नहीं क्योंकि हो सकता है रिसर्च के टाइम आइडेंटिफाई किया गया हो कि ये वाले जो कीवर्ड्स हैं ना ये ज़्यादा सर्च होते हैं, तो उसके ऊपर हम प्रायोरिटी के ऊपर काम करेंगे। क्योंकि देखो रिसोर्सेज भी लिमिटेड होती है, अगर आप एक साथ 100 पेजेस का SEO करने जाएंगे तो आपको जो ह्यूमन रिसोर्स है वो भी तो ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा लोग चाहिए ना, ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि 100 पेजेस हैं, उनका ऑफ पेज होना है, सभी पेजेस का इंडिपेंडेंट जो है ऑफ पेज होना है, तो उसमें टाइम लगेगा। फाइन। उसके बाद अगर मैं नीचे आता हूं तो और आप देख लो फैमिली टूर्स के पूरे के पूरे पेजेस हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर तो बहुत सारे पेजेस हैं, आप कुछ पेजेस के ऊपर काम कर सकते हैं इनिशियली। तो SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पेजेस बनाने हैं, उनका proper on page off page करना है, ताकि आपको रेगुलर बेसिस पर जो लीड्स हैं वो मिलती रहें। अगर मैं इस पेज के ऊपर भी आ जाता हूं यहाँ पर, ठीक है, तो हम लोगों ने two days, two nights and three days Manali package के ऊपर क्लिक किया था। यहाँ पर देखो आप, ठीक है, इसको हाईलाइट करके ये पूरा का पूरा जो कंटेंट है वो उसी के अराउंड है, ठीक है। अब इस कीवर्ड के अराउंड भी डिफरेंट डिफरेंट पैकेजेस हो सकते हैं, तो आप देखो यहाँ पर अलग-अलग पैकेजेस हैं, ठीक है, बाई फ्लाइट का अलग पैकेज है, आप देख रहे हो यहाँ पर ये सारे आपको डिफरेंट डिफरेंट पैकेजेस दिख रहे होंगे। तो इस टाइप से आप अपनी Website जो है वो बना सकते हैं। बट फिर से मैं कह रहा हूँ कि अगर आपकी नई Website है तो आपको ये नहीं सोचना है कि मैं सारी ही चीज़ों को कैटर कर लूँ, नहीं, एक एक करके आप उस चीज़ को कर सकते हैं।
वहीं पर अगर यहाँ पर मैं आ जाता हूँ तो देखो हनीमून वाला जो हम लोगों ने सर्च किया था वो आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, फ्रॉम दिल्ली। आप देखोगे तो फ्रॉम दिल्ली, आप यहाँ पर देखोगे तो फ्रॉम दिल्ली। अब आपको समझ में आ जा आ रहा होगा कि इस पेज को उसी चीज़ के अराउंड जो है वो ऑप्टिमाइज किया गया है। फाइन, ये पूरे का पूरा कंटेंट जो है इसी तरीके से लिखा गया है कि पूरा का पूरा कंटेंट इन्हीं कीवर्ड्स के जो अराउंड है वो ऑप्टिमाइज हो सके। तो वही मैं कह रहा हूं कि सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको आइडेंटिफाई करना है कीवर्ड्स को, इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को। अगर आप स्टेप बाय स्टेप नहीं चलेंगे ना तो फिर आप Website को प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं दे पाएंगे कि हमारी Website किस तरीके की होनी चाहिए या किन पेजेस के ऊपर हमें फोकस करना है, किन टाइप के कीवर्ड्स के ऊपर हमें फोकस करना है। तो पहले तो हमें समझ में आना चाहिए, पता चला हम शिमला का जो टूर पैकेज है वो प्रोवाइड ही नहीं करते। अगर हम शिमला का टूर पैकेज प्रोवाइड करते हैं तो उसके अंदर हम क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, ये हमारे पास क्लियर होनी चाहिए। या हमें पता होना चाहिए कि हमारे जो हॉट डेस्टिनेशंस हैं या हमारी कंपनी किस टाइप के पैकेजेस है, किन लोकेशंस के पैकेजेस प्रोवाइड करती है। लेट से शिमला के प्रोवाइड करती है, लेट से मनाली के प्रोवाइड करती है, लेट से जो है ऊटी के प्रोवाइड करती है, और इनका मेरा अच्छा है। अगर मैं मान के चल रहा हूँ कि मेरी जो Travel Agency है मैं इन लोकेशंस पे अच्छी सर्विसेज दे पाता हूँ, तो उस पर्टिकुलर केस में मैं इन लोकेशंस को प्रायोरिटी पे रखूंगा, इनके कॉम्बिनेशंस देखूंगा और उसमें भी मैं देखूंगा, जैसे यहाँ पर आपने देखा फैमिली का अलग है, ठीक है, डेज के हिसाब से अलग है, तो डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस है। तो वो अगर हम सर्विसेज देते हैं तो उसके अराउंड हम कीवर्ड रिसर्च कर लेंगे, उसके अराउंड हम पेजेस जो है वो क्रिएट करना शुरू कर देंगे। ये तो बात हो गई किस चीज़ की, SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि SEO में हमें किस तरीके से आगे मूव करना है, क्योंकि इन कीवर्ड्स के ऊपर जो आप इस टाइप के कीवर्ड्स फिगर आउट करेंगे ना, बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं होगा। अगर आप best travel agency in India ऐसे कीवर्ड के ऊपर आ जाएंगे तो ये कीवर्ड तो पावरफुल है ही है, ये तो आपको पता ही है। अगर सर्च वॉल्यूम अगर आप इनका देखोगे तो काफी हाई इनका सर्च वॉल्यूम होगा। सर्च वॉल्यूम हाई है तो कंपटीशन भी तो हाई होगा ना, तो नई Website का उन कीवर्ड्स के ऊपर रैंक करना मुश्किल है, फिर आपको लीड फ्लो नहीं मिलेगा। तो पहले पहले आप अपनी Website की अथॉरिटी बढ़ाने के लिए इस टाइप के कीवर्ड्स के ऊपर काम करना शुरू करें, बाद में आप जो बड़े कीवर्ड्स हैं, पावरफुल कीवर्ड्स हैं, उनके ऊपर भी काम करना शुरू कर सकते हैं। I believe SEO वाला कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और आप इसके ऊपर सही तरीके से जो काम, काम है वो करना शुरू कर देंगे। ये तो पहला पॉइंट था। सेकंड पॉइंट भी, जैसे मैंने बताया ना कि इनकी Strategies में SEO, कंटेंट, इनके अराउंड ज्यादा Strategies हैं। ब्लॉग इसकी create content around popular long tail keyword, जैसे five places to visit in India, best seasons to visit Manali, ठीक है। अब देख रहे हो मनाली स्पेसिफिक, स्पेसिफिक अगर आप देखो तो यहां पर काफी स्पेसिफिक कीवर्ड्स भी हैं, तो सिटी स्पेसिफिक कीवर्ड्स आप बना सकते हैं, वही सिटी कह लें हम, लोकेशन कह लें। तो आप देखें कि आप किस टाइप की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, किस टाइप के पैकेजेस प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके अराउंड आप लॉन्ग टेल कीवर्ड्स ढूंढने की कोशिश करें, ताकि उसके अराउंड आप इंफॉर्मेशनल जो ब्लॉग है वो लिख सके और फिर वहां से ट्रैफिक जो है आप अपने सर्विस वाले पेज के ऊपर राउट करें। बात क्लियर हो गई, तो सेकंड पॉइंट हो गया, ठीक है। अब सारी मेहनत की चीजें देखो, ये सब करना पड़ेगा, ये बिना किए तो काम नहीं चलने वाला, ये सारी चीजें आपको करनी पड़ेंगी और इसमें एफर्ट्स रिक्वायर होते हैं। कंटेंट लिखना है, कीवर्ड रिसर्च करनी, मैं बार बार कहता हूँ, देखो Strategies के मैं पचासों वीडियोस इस तरीके से बना दूंगा, बट इंप्लीमेंट करना आपका काम है।
थर्ड इज कोरा, ठीक है। आपको कोरा को बिल्कुल ना ब्लॉग्स की तरीके से लेवरेज करना, उसका फायदा बिल्कुल ब्लॉग्स की तरीके से उठाना है। अब इसका क्या मतलब हुआ, कोरा प्लेटफॉर्म के ऊपर आप जाएंगे और वहां पर भी इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चंस आपको दिख जाएंगे, है ना, इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चंस दिख जाएंगे। अब उन क्वेश्चंस का आपको पॉजिटिव आंसर देना है और उसके नीचे आपको अपने Website का या जो आपके सर्विस पेज है उसका आपको लिंक दे देना है। तो क्योंकि कोरा सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में रैंक करता है, तो ऐसा भी होगा कि बहुत सारे लोग जो गूगल के ऊपर सर्च कर रहे हैं और हो सकता है वो गूगल से ही जो आपका आंसर अगर रैंक कर रहा है, कोरा वाला जो आंसर है आपका वो रैंक कर रहा है सर्च इंजन रिजल्ट पेज में, तो वहां से वो आपके कोरा वाले आंसर के ऊपर चले जाएंगे और वहां से वो आपकी Website पे आ जाएंगे। तो कोरा को भी आप लेवरेज कर सकते हैं with respect to digital marketing strategy for travel agency, ठीक है। अब कंटेंट वगैरह आपको बनाना पड़ेगा इसके लिए। फोर्थ पॉइंट, बड़ा ही मजेदार पॉइंट है, create reels of your visits. जैसे आप बहुत सारे टूर्स एंड, अ, ट्रैवल्स के जो पैकेजेस वगैरह है वो प्रोवाइड करते हैं। अगर आप ये सारी चीजें कर रहे हैं ना, तो ट्रस्ट मी आपके पास यूजीसी कंटेंट की कमी नहीं होगी। यूजीसी कंटेंट इज बेसिकली जो यूजर जनरेटेड कंटेंट होता है, ठीक है, जो लोग आपके, अ, अगर जा रहे हैं उन लोगों के साथ जो, अ, टूर पे जा रहे हैं, बहुत सारी एजेंसीज ऐसे होती हैं कि उनके साथ गाइड वगैरह जाते हैं, तो आपके पास कंटेंट की कमी नहीं होगी। आपको एक ठीक-ठाक कैमरे लेने की जरूरत है, या मोबाइल से भी आप बहुत सारा जो कंटेंट है वो जनरेट कर सकते हैं। अब उस कंटेंट को आप अच्छी तरीके से एडिट कराकर, प्रॉपर तरीके से एडिट कराकर आप Instagram की रील्स में, यूट्यूब की शॉर्ट्स में, इन सब जगहों पर आप यूज कर सकते हैं। अब देखो इसका बेनिफिट क्या है और आज के टाइम में मैं आपको इतना प्रेस कर, क्यों कर रहा हूं इस चीज़ के लिए, क्योंकि इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं है, ठीक है। और रील्स की या जो यूट्यूब शॉर्ट्स हैं उनकी रीच आज के टाइम में बहुत ज़्यादा है, तो इनकी हेल्प से आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं। और वहां से आप क्या करें, जो ट्रैफिक है ना वो आप अपनी Website के ऊपर राउट करें, ठीक है। जैसे Instagram है तो Instagram में आपके अकाउंट को भी आप साथ ही साथ ग्रो करते जाएं, क्योंकि रील्स की रीच बढ़ेगी तो आपका जो Instagram का अकाउंट है वो भी आपका अकाउंट भी ग्रो होगा। तो उसके बायो तक आप ट्रैफिक को लेकर आएं, जैसे आप कोई रील पोस्ट करें तो वहां पर मेंशन करें कि all the details are in bio और ये सारी चीजें, ठीक है। तो वो सब आपको करना है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा भी हुआ है, create reels for your visits, of your visits, ठीक है, मतलब यूजीसी कंटेंट होना चाहिए proper. They have high potential of going viral, route your traffic to link in bio. ये मैंने केवल Instagram के लिए किया हुआ है, आप Website पे भी राउट कर सकते हैं ट्रैफिक को। नेक्स्ट पॉइंट जो है, do influencer marketing with travel vloggers. अब ट्रैवल व्लॉगर्स के साथ आपको टाई अप करना पड़ेगा, उनके साथ मिलकर कुछ कंटेंट आपको बनाना पड़ेगा और वहां से फिर जो आप ट्रैफिक है वो आप अपनी Website के ऊपर ला सकते हैं। Sixth point is identify travel related interest in Facebook ads, drive traffic to landing page. अब यहां पर मैं आपको इन वाले पेजेस की बात नहीं कर रहा हूं, देखो बात समझो, जब आप उन लोगों को टारगेट करोगे जिनकी एफिनिटी टूवर्ड्स ट्रैवलिंग है या जिनकी एफिनिटी टूवर्ड्स वेकेशंस है, जो वेकेशंस पसंद करते हैं, जिनकी अभी-अभी शादी हुई है, ठीक है, ऐसे लोगों को जब आप टारगेट करेंगे तो वहाँ पर आप उनको अपने सर्विस पेज के ऊपर नहीं लेकर आएँगे। ये वाले जो हमारे पेजेस थे इनको तो हमने SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया था। ये वाले जो हमारे पेजेस होंगे ये हमारे स्पेसिफिक लैंडिंग पेजेस होंगे। अब हमें पता है कि हमारा जो सबसे अच्छा ऑफर है वो क्या है, या हमारी जो सबसे हॉट सर्विस है वो क्या है, या हमारी जो यूएसपी सर्विस है वो कौन सी, जो हमारी सबसे अच्छी सर्विस है वो कौन सी है। तो उस सर्विस के अराउंड हम हमारा जो लैंडिंग पेज है वो क्रिएट करेंगे और जो भी हमारे पेड एड्स के सोर्सेज हैं वहाँ से हम लैंडिंग पेज के ऊपर ट्रैफिक लेकर आएँगे। अब ध्यान रखिएगा इस चीज को कि ट्रैवल इंडस्ट्री में ऑफर्स बहुत ज्यादा मायने रखते हैं, पैकेजेस एंड ऑफर्स बहुत ज्यादा मायने रखते हैं। आप सीधी सीधी बात करोगे ना तो आपकी लीड्स जनरेट नहीं होंगी। अगर मैं आपको केवल एग्जाम्पल के तौर पे ही दिखाने की कोशिश करूँ, जैसे मैंने यहाँ पर सिंपल सा टाइप किया हुआ है, आप खुद देखो, Manali tour packages from Lucknow, मैंने सिंपल सा टाइप किया। अब आप देखो at just three four double zero, at three triple nine, only three double nine, inquire now, Manali honeymoon tour packages seventy five percent off, rate is this. तो आप देख रहे हो ना यहाँ पर पैकेजेस हैं। एक और काम करते हैं हम लोग, यहाँ से ही सीधे हम लोग इनकी वेबसाइट्स जो हैं उनको हम लोग ओपन कर लेते हैं। लेट्स सी कि यहाँ पर हमें लैंडिंग पेज देखने को मिलते हैं, वेबसाइट्स। हो सकता है कुछ लोग वेबसाइट्स के ऊपर राउट कर रहे हो ट्रैफिक। अब आप ये देखो जरा, this is actually the landing page. और अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर देखो इन्होंने मेंशन भी किया हुआ, मतलब Website पे सेपरेट इन्होंने लैंडिंग पेज बनाया हुआ है। प्रॉपर तरीका ही है। आप बेस्ट ऑफ हिमाचल आप देख रहे हो, ठीक है। तो अगर कोई हिमाचल जाना चाहते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ था, आप कीवर्ड देखो ना यहाँ पर, Manali tour packages from Lucknow, तो बिल्कुल सही है ये, है ना। तो शिमला, मनाली, स्पीति वैली, धर्मशाला, डलहौजी, सारा मेंशन है यहाँ पर, ठीक है। और बेस्ट ऑफ हिमाचल के इन्होंने फिर डिफरेंट डिफरेंट पैकेजेस दे रखे हैं। यही चीज होती है, जब आप इंक्वायर नाउ करोगे या सेंड इंक्वायरी करोगे तो आपके पास फॉर्म आ जाएगा, लीड हो जाएगी। फिर बैकएंड में आपको इसका भी ध्यान रखना है कि आपके जो टेली कॉलर्स हैं ना वो एक्टिव होने चाहिए। देखो लीड जनरेशन में आप इस चीज को समझ लीजिए कि लीड जनरेशन में अगर आपकी कॉल बैक होने में टाइम लग गया ना तो बहुत इंपॉर्टेंट पोटेंशियल्स जो होते हैं ना वो आप मिस कर रहे हो। आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि जैसे ही लीड्स आपके पास आती हैं वैसे ही आपको कॉल बैक कराना, मतलब सेम डे कराना है, 15-20 मिनट के अंदर कॉल बैक हो जाना चाहिए। तो अगर आप लीड जनरेशन कैंपेन्स रन करना शुरू कर रहे हैं, चाहे वो Google Ads के ऊपर हो, चाहे वो Facebook Ads के ऊपर हो, मेक श्योर करें कि आपके पास ऐसी रिसोर्सेज हो जो उन लीड्स को तुरंत का तुरंत कैटर करें। फाइन, तो आप देख लो यहाँ पर बहुत सारे इन्होंने पैकेजेस मेंशन किया। दूसरे लैंडिंग पेजेस के ऊपर चलते हैं हम लोग। This is again same type of landing page, ठीक है। यहाँ पर आप देखो इनका थोड़ा कॉल टू एक्शन का तरीका डिफरेंट है, बट ये भी एक लैंडिंग पेज है। यहाँ पर आ जाते हैं हम लोग, ये भी एक लैंडिंग पेज है। तो आप देख रहे हो ना सेम टाइप ऑफ आपको लैंडिंग पेजेस यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे this is again a landing page. तो अगर आपको इस टाइप के कीवर्ड्स के ऊपर Google Ads चलाना है, या आपको अपने पैकेजेस के अराउंड ऑफर्स बनाकर, मैं इस चीज़ को बार-बार आपको बता रहा हूँ, ऑफर्स बनाकर अगर आपको Facebook Ads चलाना है तो वो भी आप चला सकते हैं। और उसके लिए आप क्या करें, आप Facebook Ads लाइब्रेरी के ऊपर जाएं एक बार और यहाँ आप रिसर्च करें, थोड़ा सा टाइम यहाँ पर बिताएं कि लोग किस टाइप के क्रिएटिव्स बना रहे हैं, लोग किस टाइप के ऑफर्स दे रहे हैं। ऑफर्स तो क्रिएटिव्स के ऊपर ही देंगे ना, तो आपको बहुत ज़्यादा आइडिया लग जाएगा। तो जो लोग भी एजेंसी साइड हैं या फ्रीलांसर्स हैं या एड्स रन करते हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और जो बिजनेस ओनर्स हैं उनको भी समझना चाहिए, मतलब जो एजेंसी ओनर्स हैं, tours and travels agency owners हैं, उनको भी समझना चाहिए कि उनको इस टाइप के ऑफर्स बनाने चाहिए, ठीक है। और इसमें थोड़ी सी मेहनत लगेगी, मैं बार-बार ये चीज़ आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जैसे टाइप करता हूँ मनाली टूर पैकेजेस, हमें कुछ ना कुछ रिजल्ट्स ज़रूर मिल जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। मनाली टूर पैकेजेस हम टाइप करते हैं, आप देख लो यहाँ पर सारे के सारे आपको ऑफर्स बेस्ड दिखेंगे, सारे के सारे देख रहे हैं आप टूर पैकेजेस। एक्चुअली ऑफर कह लें या यहाँ पर एक बहुत ही ठीक ठाक अगर आप प्राइस कोट कर दे रहे हो तो वो एक तरीके से ऑफर ही हो जाता है, ठीक है। तो प्राइस बड़ा मैटर करता है इसमें, कैची लगता है वो। अब देखो बहुत सारे आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, है ना। तो यहाँ पर मैंने वापस शिमला टूर पैकेजेस डाला हुआ है, तो आपको सेम टाइप के जो एड्स हैं वही दिख रहे हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर समर हॉलीडे स्पेशल चल रहा है ये, ठीक है, पैकेज फॉर दिस। तो इस टाइप के आपको पैकेजेस और ऑफर्स के ऊपर ना स्पेशल ध्यान देना है और इस बात का भी ध्यान देना है कि आपका ऑफर कॉम्पिटिटिव हो, मतलब आप ही को लग रहा है कि मेरा ऑफर तो बहुत अच्छा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको रियल टाइम में जा जाकर चेक करना पड़ेगा कि इससे बेहतर ऑफर तो कोई नहीं दे रहा है। पता चला सेम कीवर्ड के ऊपर आपका ऐड भी दिख रहा है, दूसरे का भी ऐड दिख, और आप सोच के बैठे हुए हो कि मेरा ऑफर बहुत ही अच्छा है, ठीक है। बट अगर आपकी कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा है तो उसका जो ऐड का सीटीआर है ना वो थोड़ा बढ़ जाएगा। तो इन सब चीज़ों को भी कंसिडरेशन में आपको लेना है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो हम लोग सेवेंथ पॉइंट आप देख रहे हैं, तो ये मैंने paid ads on Google same चीज़ मैंने जो अभी आपको समझाई है वही पॉइंट है ये। इसके बाद आप यूट्यूब कंटेंट को भी लेवरेज कर सकते हैं। अब यूट्यूब कंटेंट का यहाँ पर मतलब क्या है, देखो आप अपना एक यूट्यूब चैनल बनाएं, ठीक है, और यूट्यूब चैनल के ऊपर आप जो कंटेंट डालें वो पॉपुलर कीवर्ड्स के अराउंड हो, जैसे best places to visit in Manali, ठीक है, इस टाइप के जो कीवर्ड्स हैं इनको आइडेंटिफाई करना है आपको। जिन कीवर्ड्स के अराउंड आप ब्लॉग लिखेंगे उन्हीं टाइप के कीवर्ड्स के अराउंड आपको वीडियो कंटेंट भी प्रोड्यूस करना है और उसका प्रॉपर SEO करना है। जब चैनल की थोड़ी सी अथॉरिटी बढ़ जाएगी आपके, तो वहां पर भी आपके वीडियोस रैंक होना शुरू होंगे। जब वो रैंक होना शुरू होंगे तो वहां से भी आपको लीड्स आनी शुरू होंगी। तो ये लॉन्गर पर्सपेक्टिव के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और जो लास्ट पॉइंट है वो आप यहां पर देख रहे हो, make sure you are collecting data. देखो ये मैं हर स्ट्रैटेजी में आपको बताता हूं कि जो भी लीड्स वगैरह आपकी आ, पास आ रही हैं और जो भी लीड्स वगैरह आपके पास आने के बाद कन्वर्ट नहीं हो रही हैं, उनकी आप डेटा बनाते जाएं, क्योंकि कल को अगर आपको एसएमएस मार्केटिंग करनी है, Watsapp मार्केटिंग करनी, ईमेल मार्केटिंग करनी है, तो उसके लिए कुछ आपके पास इनिशियल डेटा तो होनी चाहिए। या कल को आपको Facebook के ऊपर लुकलाइक ऑडियंस बनानी है या आपको जो है वो गूगल के ऊपर ऑडियंस बनानी, कस्टमर डेटा के बेसिस पे ऑडियंस बनानी, तो आपके पास स्कोप होना चाहिए। तो डेटा तो आप हमेशा जो है ना वो कलेक्ट करते रहे, क्योंकि वो एक तरीके से आपके ऑडियंस का सोर्स बनता है। तो I believe आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी किस डायरेक्शन में हमें जाना है और, और मोटे तौर पे किन किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। इसके अंदर भी बहुत सारी Strategies आ जाती हैं, जैसे Facebook को किस तरीके से आपको यूज़ करना है, Google Ads को किस तरीके से यूज़ करना है, तो ऐसे बहुत सारी फिर सब Strategies भी बनती जाती हैं। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.